सभी को नमस्कार। Prabhuvasudevjiayurvedic चैनल में आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन। मैं आज एक ऐसी समस्या के बारे में आपको जानकारी से रूबरू करवाने जा रहा हूं जो इतनी ज़बरदस्त है, उसका दर्द असहनीय है और परेशान हो जाते हैं, शरीर को मूवमेंट करने में जिनको ज़बरदस्त दिक्कत आने लग जाती है, नाम है गठिया। और इसका आयुर्वेद में इतना ज़बरदस्त समाधान है, इतना आसान समा-, समाधान है कि आप इसको जड़ मूल से ख़त्म कर सकते हैं कुछ ही दिनों में। समाधान सुनने से पहले अगर आप नए हैं तो हमेशा की तरह मैं आपसे निवेदन करता हूं कि मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप इस वैल्यूएबल जानकारी को सबसे पहले प्राप्त कर सकें। अरंडी का जो बीज होता है उसके ऊपर से जो छिलका है वो हटा दीजिए और 25 ग्राम गिरी को लेकर आधा किलो देसी गाय का दूध में उसको खीर की तरह पका लीजिए। जब आपको मालूम पड़ा खीर पूर्ण पक चुकी है, उसको उतार दीजिए और 1 ग्राम के करीब सूंठ पीसी हुई पाउडर के रूप में उसमें मिला दीजिए, हिला दीजिए और हल्का गर्म उसको आप पी लीजिए। और साथ में आपको 100 ग्राम तिल का तेल ले लो, उसको 20 ग्राम आप उसमें लहसुन की कलियां ले लो और 20 ग्राम अजवाइन ले लो, 10 ग्राम नमक ले लो। इन चारों को आप हल्की आंच में, हल्की आंच में इसको आप गर्म करके, जैसे ही अजवाइन और लहसुन की कली अगर वो काली वाली पड़ने लग जाती है, काली पड़ जाती है, उसी दौरान आप उसको नीचे आराम से उतार दीजिए और छलनी में कांच की शीशी में, ठंडा होने के बाद में कांच की शीशी में उस तेल को डाल दीजिए। और जब जहाँ शरीर का जो भी अंग दर्द कर रहा हो उस अंग के लिए आप थोड़ा सा कटोरी के अंदर उसमें से तेल निकाल देना और वापस गुनगुना गर्म करके और जिस जगह आपको दर्द हो रहा है उसकी मालिश कर लीजिए। ये तेल हो गया आपके वायु की समस्त प्रकार की बीमारी का समाधान में बहुत बड़ा सहयोगी। शाम को आप ऐसा करिए कि जो पीली हरड़ है उसका छिलका ले लो और एलवा की जो जड़ी बूटी है उसको ले लो और मीठी सुरंजान ले लो। आप तीनों समान मात्रा में लेके उसको बहुत बारीक महीन मेहंदे की तरह कूट पीस कर महीन बना दें और एक आधा चम्मच, केवल आधा चम्मच, अ, गुनगुने पानी के साथ में आप सेवन कर लें। और साथ में अगर आप एलोवेरा पीना चाहें तो 30 से 40 ग्राम एलोवेरा का भी सेवन कर सकते हैं।
ये आप कुछ दिनों तक कर लीजिए, आपकी गठिया की बीमारी रह ही नहीं सकती। और मैं तो ये निवेदन करता हूँ कि आपको सारी सारी समस्या मिटने के बाद में आप बीस एक दिन से लगाकर एक महीना तक और आप सेवन कर लीजिए, आपकी गठिया की समस्या जीवन पर वापस हो नहीं सकती। मुझे विश्वास है ये जानकारी आपको बहुत ज़बरदस्त लगी। ये आप आगे भी आपके इष्ट मित्रों को शेयर करेंगे। मिलते हैं ऐसी और बेहतर जानकारी के साथ में नए वीडियो में। और एक और निवेदन, अगर आपको इस संबंध में कुछ, कुछ किसी भी प्रकार की जानकारी और चाहिए तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में लिख भेजिए ताकि मैं आपको प्रति उत्तर दे सकता हूँ। जय हिंद, जय भारत, जय स्वास्थ्य।